स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो आपको पता ही है कि अब uppcl का TG2 का CBT result आ चुका है और आपका जो DV है वो 9 से 12 फरवरी के बीच में है। तो अब इस वीडियो में हम बात करेंगे कि DV में कौन-कौन से जो Documents है वो ज़रूरी हैं आपके। OBC के लिए जाति प्रमाण पत्र आपका कब तक का मान्य होगा, EWS प्रमाण पत्र किस तिथि तक का मान्य होगा, अगर DV छूटेगा तो क्या दोबारा मौका मिलेगा। हाँ, जिस डेट पे जिसकी DV है अगर उसकी छूटती है किसी कारणवश तो क्या उसको दोबारा मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, इन सब पर हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि ये आपका जो रिजल्ट है वो कल आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया था और दो गुने, दो गुना अभ्यर्थियों को DV के लिए बुलाया गया है और यहाँ पे जो रोल नंबर है उनका और साथ में उनकी जिस डेट पे उनको DV के लिए बुलाया गया है वो यहाँ पे मेंशन है। तो अब बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से जो Documents है वो लगेंगे और जो आपका जाति प्रमाण पत्र है और EWS का सर्टिफिकेट है तो किस डेट तक के मान्य होंगे, इन सब पर हम बात करने करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्या-क्या ले जाना है। तो मूल अभिलेख एवं उसकी एक एक स्वयं सत्यापित छाया प्रति के साथ निर्धारित तिथि, समय और स्थान पर DV के लिए पहुँचना है। उसके बाद यहाँ पर आप फर्स्ट नंबर पर देख सकते हैं कि फर्स्ट नंबर में क्या है। ऑनलाइन आवेदन पत्र का प्रिंट आउट, जब आपने ऑनलाइन आवेदन किया था उसका प्रिंट आउट, CBT परीक्षा हेतु जो निर्गत प्रवेश पत्र है छाया प्रति आपको साथ ले जानी है। हाई स्कूल अंक, अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र, ITI trade अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र, आपका जिस ट्रेड से है उसका अंक पत्र और प्रमाण पत्र होना चाहिए और हाई स्कूल का अंक पत्र और प्रमाण पत्र होना चाहिए। उसके बाद अद्यतन जाति प्रमाण पत्र आरक्षित वर्ग के लिए, आप जो अगर आरक्षित वर्ग में हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। और यहाँ पे मेंशन हुआ है OBC के लिए कि OBC NCL के लिए जो आपका दिनांक किस दिनांक के बाद का निर्गत होना चाहिए, किस दिनांक के बाद का बना होना चाहिए आपका जो जाति प्रमाण पत्र है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 31 मार्च 2022, तो 31 मार्च 2022 के बाद का अपना आपका जो है जाति प्रमाण पत्र वो बना होना चाहिए। तो 31 मार्च 2022 के पहले का जाति प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा OBC के लिए। उसके बाद अगर हम EWS category की बात करते हैं तो आर्थिक रूप से कमज़ोर के, के लिए जो EWS का सर्टिफिकेट बनता है उसकी निर्गत की डेट क्या हो, तो 31 मार्च 2022 के बाद का हो। ये भी दोस्तों आपका 31 मार्च 2022 के पहले का नहीं होना चाहिए, 31 मार्च 2022 के बाद ही होना चाहिए दोनों सर्टिफिकेट आपके। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि अद्यतन निवास प्रमाण पत्र जो कि आपका आरक्षित वर्ग के लिए है, तो ये भी आपका 31 मार्च 2019 है। यहाँ पर वहाँ पे 22 था, यहाँ पर 31 मार्च 2019 है कि इसके बाद का निर्गत होना चाहिए, इसके पहले का मान्य नहीं होगा। अब उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि भूतपूर्व सैनिक प्रमाण पत्र अगर यदि लागू होता है वो होना चाहिए। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लिए आश्रित प्रमाण पत्र यदि लागू हो, जिलाधिकारी के हस्ताक्षर से निर्गत हो। दो पासपोर्ट साइज रंगीन फोटोग्राफ आपके होने चाहिए। उसके बाद अप्रेंटिस एक्ट 1961 के अंतर्गत अगर आपने अप्रेंटिस की हुई है और आप छूट चाहते हैं तो उसके लिए है ये। उसके बाद आधार कार्ड अथवा विधिमन, विधिमान्य फोटोग्राफ युक्त आपका पहचान पत्र होना चाहिए और अन्य कोई प्रमाण पत्र जो विज्ञापन के अनुसार आवश्यक है वो आपके होने चाहिए। तो ये आपके कुछ जो मेन मेन Documents हैं वो आपके ये होने चाहिए।
उसके बाद बात कर लेते हैं कि अगर आपका डीवी छूटता है किसी कारणवश तो क्या आपको अलग से कोई डेट मेंशन है, रिजर्व डेट रखी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कोई भी रिजर्व डेट नहीं रखी गई है। यहाँ पर आपका 9 फरवरी से शुरू होकर के बाईस सॉरी बारह फरवरी तक आपका डीवी होना है और यहाँ पे सिर्फ 12 फरवरी, यहाँ पे आप देख सकते हो कि 12 फरवरी के जो अभ्यर्थी हैं उनका यहाँ पे रोल नंबर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर कोई भी डेट रिजर्व नहीं रखी गई है जो छूटे हुए अभ्यर्थियों के लिए हो। तो इसलिए वहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी रिजर्व डेट ऐसी नहीं रखी गई है। और यहाँ पर आप एक बिंदु भी यहाँ पे समझ सकते हैं इस पॉइंट में 6 नंबर पे कि अभिलेखों एवं प्रमाण पत्रों की जांच हेतु निर्धारित तिथि में अनुपस्थित अभ्यर्थियों का अभ्यर्थन स्वतः निरस्त माना जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हो कि आयोग ने पहले ही मेंशन कर दिया है सचिव ने कि यहाँ पे आपका जो अभिलेख है, जो डीवी का सत्यापन होगा, तो आपको जिस डेट पर बुलाया जा रहा है आपको उस डेट में पहुँचना ही है। अगर आप नहीं पहुँचते हैं तो आपका जो अभ्यर्थन है वो स्वतः निरस्त माना जाएगा। तो इसमें कोई वैकल्पिक व्यवस्था नहीं रखी गई है कि आपका, आपको कोई रिजर्व डेट रखी गई हो। हाँ, अगर नहीं पहुंच पाते हैं तो आपको आयोग से संपर्क करना पड़ेगा इसके लिए। तो बाकी जो यहाँ पर मेंशन है वो मैंने आपको बता दिया है। तो इस प्रकार से जो भी आपके Documents है वो, वो और साथ में आपका जिस डेट में आपका डीवी है वो आप सुनिश्चित करिए और फिर आप अपना डीवी करवाइए। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। वीडियो अगर पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक कर लीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।